Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. So guys, बीच में अभी प्रीति मैम ने आपको इन्फॉर्म किया था कि सिक्स सेमेस्टर का जो बच्चे थे जिन्होंने सेकंड फ़ेज़ में पेपर दिए थे या फोर्थ सेमेस्टर के बच्चे जिन्होंने सेकंड फ़ेज़ में पेपर दिए थे, उनका रिज़ल्ट जो है अपडेट कर दिया गया है। ठीक है। सो अब इस वीडियो में भी हम अगेन उसी बारे में बात करेंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो रिज़ल्ट था वो अपडेट नहीं हुआ था। सो, पहली बात तो ये कि इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देती हूँ। दूसरी चीज़ ये कि आपको बहुत ध्यान रखना है इस बात का कि आप लोग अपनी सारी चीज़ें ढंग से फिल करो। ठीक है, बहुत सारे बच्चे ना अपनी जो इन्फॉर्मेशंस हैं वो गलत फिल करते हैं, फिर उनका रिज़ल्ट नहीं निकलता, और अगर नहीं निकल रहा तो आप साइबर कैफ़े से निकलवा लो, वहाँ से निकल जाता है। सो, आप लोगों को मैं बता देती हूँ फिर भी कि आपको सेलेक्ट कॉलेज नेम में school of open learning select करना है, ना ही नॉर्थ कैंपस, ना ही साउथ कैंपस, ना ही कोई सा भी कैंपस, सिर्फ और सिर्फ स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग ही फिल करना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे मई जून लिखा हुआ है। मई जून इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि आपने सेकंड फेज़ में दिए थे, बट पेपर तो मई जून में ही हुआ था ना, ये वो चीज़ है। Please fill exam roll number, exam roll number आपका एडमिट कार्ड पर आपको मिल जाएगा, वहाँ से इसको फिल कीजिए। डेट ऑफ बर्थ में डेट ऑफ बर्थ आपकी जो भी है वो फिल करो, देन लास्ट में जो इमेज कैप्चा है उसको फिल करो। ठीक है, ये फिल करने के बाद ही आप लोगों को प्रिंट स्कोर कार्ड पे क्लिक करना है और अपने रिज़ल्ट को देखना है। ये जो आया है रिज़ल्ट, मैं अगेन रिपीट कर देती हूँ, सेकंड फेज़ का रिज़ल्ट आया है। जो हमारे कौन से स्टूडेंट थे जिन्होंने सेकंड फेज़ में सिक्स सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स ने पेपर दिए थे, ये उन बच्चों का रिज़ल्ट आया है। आप लोगों का अगर अभी कुछ दिन पहले जो अगेन डिक्लेयर किया गया था सेकंड फेज़ का रिज़ल्ट, उसमें नहीं निकला तो आप इसमें देख लो अपना रिज़ल्ट डालकर, ठीक है, सारी इन्फॉर्मेशन फिल करके, तो इसमें आपका रिज़ल्ट निकल जाएगा। रिज़ल्ट के रिगार्डिंग या किसी और चीज़ के रिगार्डिंग आपको डाउट हो, क्वेश्चंस हो या सजेशंस हो, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या Telegram Channel पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.